आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, in this video we will see the number of elements in the Cartesian product. तो let's start. Suppose करें हमारे पास कोई एक सेट है A non empty, obviously A और बी जो है वो नॉन एम्प्टी sets दिए हुए हैं, तो इनके cartesian product में हमें पता लगाने कि कितने एलिमेंट होंगे। चलिए एक जनरल केस लेके स्टार्ट करते हैं। सपोज करिए हमारे पास कोई ये सेट है, इसमें एलिमेंट्स हैं A one, A two, A three dot dot A N elements हैं, ठीक है। और हमारे पास सेट है बी, उसमें एलिमेंट्स हैं B one, B two, B three up to B M elements हैं, where N and M are integers. Okay, तो जब हम लोग ए क्रॉस बी को हम जब कंप्यूट करेंगे तो हमारा आएगा A one comma B one. हम इसको टेबुलर रिप्रेजेंटेशन में लिखेंगे और देखेंगे A one, A one comma B two, A one comma B three up to A one comma A M, ठीक है। अब हम डिफरेंट कलर का यूज़ कर रहे हैं ताकि आपको हम प्रिसाइजली बता सकें कि यहाँ पे एक्चुअल में हो क्या रहा है। A two comma B one, A two comma B two, A two comma B three up to A two comma A M, ठीक है। अब यहाँ अगला रो को लिखेंगे हम लोग डिफरेंट कलर से। ये dot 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 dot, ये अब तो चलता जाएगा। जब हम लोग लास्ट रो में पहुंचेंगे तो ए एन मेरा आखिरी एलिमेंट है, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो ए एन हो जाएगा यहाँ पे A N comma B one, A N comma B two, A N comma B three dot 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 A N comma A M, ठीक है। और यहाँ मेरा सेट खत्म हो जाएगा। अब देखिए ये टेबुलर रिप्रेजेंटेशन है, इसको एक मैट्रिक्स फॉर्म की तरीके देख सकते हैं। ये पहली कॉलम है, ये दूसरी कॉलम है, ये तीसरी कॉलम है, ये एमथ कॉलम है, और ये पहली रो है, ये दूसरी रो है, ये तीसरी रो है, ये एनथ रो है, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे नंबर ऑफ प्लेसेस कितने हैं। ये पहली प्लेस है, दूसरी प्लेस है, तीसरी प्लेस है, ये एमथ प्लेस है, ये दूसरी प्लेस है, ये एनथ प्लेस है। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं नंबर ऑफ प्लेसेस हैं एम कॉलम है और एन रोज है। तो नंबर ऑफ़ प्लेसेस हमारे मैट्रिक्स से हम लोग यहाँ से कंप्यूट कर सकते हैं कि नंबर ऑफ़ प्लेसेस कितनी हो जाएँगी एम क्रॉस एन और यही होता है number of elements in a Cartesian product. तो सपोज़ करिए अब हम डायरेक्ट थ्योरम स्टेट करते हैं। हमारे पास ए कोई सेट है with number of elements in A is equal to N और हमारे पास कोई बी सेट है with number of elements in B is equal to M. तो हमारे पास Cartesian product A cross B हम कंप्यूट कर सकते हैं, सॉरी तो हमारे हम लोग Cartesian product A cross B compute कर सकते हैं, जिसमें number of elements A cross B में होंगे एम एन। ठीक है, अब अपने नेक्स्ट वीडियोस में हम लोग रिप्रेजेंटेशन ऑफ Cartesian product देखेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।